नरसेना का क्रश्णा पब्लिक स्कोल फिर बना छेत्र का नमबर वन स्कोल दो बच्चों का नवोदे विद्याले के लिए हुआ चैन पिछले च्छे वर्षों से लगातार नवोदे विद्याले में चैन देने वाला स्कूल आपको जानकर हर्ष होगा कि आप छेजर के गाउन नरसेना में स्थेथ एक छोटा सा विद्याले पिछले च्छे वर्षों से पढ़ाई में सभी को पचारते हुए लगाता प्रते एक वर्ष नवोदे विद्याले में सेलेक्शन दे रहा है यहां की पढ़ाई करके बच्चे अच्छे अंक लेकर अपने जीवन के विविन्न छेत्रों में नाम रोशन कर रहे हैं यहां से चैनित हुए च्छात्र नवोदे विद्याले में भी अच्छा प्रदर्शन करके हमेशा नमबर वन इस्थान पर बने रहते हैं बड़ी प्रसन्नता होती है जब ग्रामीड छेत्र से भी बच्चे नवोदे जैसी कठीन परिक्षा को पास करके हमारे स्कूल और अपने माबाप का नाम रोशन करती हैं उच्छी सिक्षा प्राप्त करने की बाद भी जब मैंने गाउं में स्कूल खोला तो मेरे परिवार वालों ने मुझसे कहा था कि यहां स्कूल खोलने से क्या फायदा कहीं अच्छी सी नौकरी कर लो येकिन मैंने गाओं के बच्चों में वो प्रतिभादी की जिसे थोड़े से सहारे की जरूरत थी और मैं पिछले च्छे वर्षों से लगातार पढ़ने में वेधावी बच्चों की पहचान करके उन्हें उनकी मंजिल तक पहुचाने में एक चोटा सा प्रयास्तर रहा हूँ मुझे बहुत प्रसंद्धा होती है जब ये बच्चे नवोदे विद्याले में चैनित होते हैं मुझे पूल विश्वास है कि एक दिन ये बच्चे ही अधिकारी बनेंगी और देश की सेवा करेंगी और खास बात ये रही कि अंकुष का नवोदे में चैन हुआ है उसके पिता भट्टे पर मज़्दूरी का कारिकरती पड़े बेटे का भी उसका नाम सिवा है उसका भी सलगसर नवजविट डाले में होगी तो और मैं अमिस्थर जी का बहुत आवारी हूं उनसे मैंने कोचिंग कराई की और मेरे बच्चे के साथ बहुत बड़ी मैंने करें मैं उनके हार्टिक सुप काना देखा है और बच् चाल मैं अनसे मैं मैं आवड़ी मैं